नमस्कार वीकेवी न्यूज में सुबा के प्राइम टाइम में आपका स्वागत है अब रुख करते हैं आज के हेडलाइन्स पर चार अक्टूबर से स्कूल और साथ अक्टूबर से शुरू होंगे शहर के धार मिक्स थल मनपा आयुक तके आदेश कोविड नियमों का पालन करना होगा अनिवारियों डॉक्टर ने अपने ही दोस्त को लगाया 25 लाग का चूना 25 लाग लिये थे उधाय जरिपट का पुलिस टेशन में मामला दर्च और महानगर पालिका के कार्यकरम को लेकर भाजपा और कॉंग्रेस में टकराव किस्तिती पालक मंद्री का नाम शामिल न किये जाने से विवाद गर्माया और अब खबरे विस्तार से कोरोना महमारी से निपटने के लिए भले ही कुछ पाबंदियों के साथ लोगडाउन रहा हो लेकिन अब स्थिती नियन्त्रन में होने के कारण धीरे धीरे बडेग दी चेन के तहत रहत प्र दान की जा रही है ब्रेक दी चेन के तहट अधिकांश गती वीधियों को शुरू किया गया था किन्तु स्कूल और धार्मिक स्थलों को लेकर पाबंदिया बनी हुई है राज्य सरकार की और से जारी दिशा निर्देशों के अनुसार चार अक्टूबर से शहर सीमा में स्कूल शुरू करने के आदेश जारी किये गए फिलहाल कक्षा आटवी से लेकर बारवी तक स्कूल शुरू होंगे महानगर पालिका के आयुक्त रादा कृशनन बी की और से जारी किये गए निर्देशों के अनुसार संबन्दित स्कूल शिक्षको को वैक्सिन के दोनो डोज लिए होना अनिवार्य है इस संदर्ब में विशेश रूप से शिक्षको के दोनो डोज हुए है या नहीं इसकी सुनिश्चता मुख्यधापक करेंगे वैक्सिनेशन के लिए मुख्य धहपक को मनपा के स्वास्थय अधिकारी से संपर्क कर मुहीम के रूप में सभी सम्मंदितों को वैक्सिनेशन कराने की हिदायत भी दी गई है निर्देशों के अनुसार यदि संभव हो तो स्कूल में हेल्थ क्लिनिक शुरू करना होगा जहां नियमित रूप से छात्रों की टेंपरेचर की जांच होनी है साथी संभव होने पर इच्छुब डॉक्टर या पालकों की मदद ली जानी चाहिए सभी स्कूल स्वास्थय केंद्रों से सनलगनीत करने होंगे हेल्थ क्लिनिक में स्थानिय स्वास्थय केंद्रों में नियुक्त डॉक्टर और नर्सों की मदद लेने की भी हिदायत दी गई है इसी तरह महानगर पाली का आयुक्त की और से 7 अक्टूबर से डियमो का कड़ाई से पालन कर धार्मिक स्थलो को खोलने के भी आदेश जारी किये गए धार्मिक और पूजा स्थलो पर मास्क लगाना तता सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना अनिवार्य होगा संबंदि ट्रस्ट को थर्मल स्कैनिंग की व्यवस्था करनी होगी जिनोंने वैक्सिन के दोनों डोज लिये हो उन्हें ही धार्मिक स्थलो में प्रवेश देना होगा अस्पताल की सामगरी खरीदने के लिए एक डॉक्टर ने अपने दोस्त से 25 लाक रुपे उधार लिये बार बार मांग करने के बावजुद रकम नहीं लोटाई आखिर पीडी डॉक्टर ने पुलीस से शिकायत की जरिपटका पुलीस ने आराधना अपाटमेंट काटोल निवासी डॉक्टर महेश गंगराम करुपलानी की शिकायत पर मामला दर्च किया है। उन्हें करुपलानी को आर्थिक तंगी होने की जानकारी दी। उन्हें बताया कि अस्पताल के लिए कुछ सामगरी खरीद नी है। इसके लिए 25 लाक रुपए की जरूरत है और 90 दिन में पूरी रकम वापस कर देंगे। कुपलानी ने बगे पर विश्वास कर 25 लाक रुपए दे दिये। इसके बदले बगे ने तीन चेक भी दिये थे। तीन महिने की जगह छे महिने बीद गए लेकिन बगे ने रकम नहीं लोटाई। कुपलानी ने अपने पैसे मांगे तो टाल मटोल करने लगे। इसलिए कुपलानी ने उनके द्वारा दिये गए चेक बैंक में जमा किये। लेकिन बगे ने बैंक को तीनों चेक की पेमेंट जारी नहीं करने को कहा था। चुनावी मोड पर आ गए है। इसका अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि महानगर पालिका के माध्यम से होने वाले कारेकरम सत्ता पक्ष ने पूरी तरह अपने नियंतरन में ले लिया है। यहां तक की प्रोटकॉल का पालन करने से चूप गई। इसका उधारन में विपक्ष को नेता देविंद्र फर्णविस के हाथों सत्कार होने का उलेख किया गया। किन्तु जिला पालक मंदरी नितिन राउत का कही भी उलेख नहीं है। की और से आयोजन होने से सर्वप्रथम प्रोटकॉल का पालन करना जरूरी है। पत्रिका में शहर के तमाम विधायकों के नाम शामिल है। जिनमें कॉंग्रेस के विकास ठाकरे और अभीजित वंजारी का नाम भी लिखा हुआ है। किन्तु पालक मंतरी नितिन राउत का न काम नहीं होने से पत्रिका सार्वजनिक होते ही चर्चाओ का बाजार गर्म हो गया। कॉंग्रेस पार्षदों की और से इसके लिए अधिकारियों की कार्य प्रणाली पर कड़ी आपत्ती जताई गई। पार्षदों का मानना था कि सत्ता पक्ष हमेशा ही अधिकारी राज चापी जाती है अतहर इस समय भी इसका पालन किया गया होगा। आरोपी के खिलाव पुलीस में मामला दर्च किया गया और उसे गिरफतार कर लिया गया। मामला खापरी पुलीस थाना अंतर गद आने वाले खापरी का है। और वहां से निकल गये। ततकाल आला अधिकारियों को सूचना दी। उर्जा मंतरी नितिन राउट से सवाल किया है कि बिजली कर्मियों को सक्ति से बिल वसूलने का आदेश तो दिया जा रहा है। वसूली का टारगेट भी दिया जा रहा है लेकिन उनकी सुरक्षा का इंतजाम क्यों नहीं किया जा रहा। 24 दिनों तक कीमते स्थिर रहने के बाद एक बार फिर से पेट्रोल डीजल की तेजी का मीटर घूमना शुरू हो गया है। 28 सेतंबर से दोनों इंधनों की कीमते फिर से बढ़ना शुरू हो गई है। अब फिर से पेट्रोल डीजल की महंगाई का जटका लोगों को लगना शुरू हो गया है। जानकार मान रहे हैं कि आने वाले दिनों में पेट्रोल और डीजल के दाम और बढ़ सकते हैं। महंगाई के दौर में इंधन आम आदमी को हलाकान करने की दम लेगा। 10 जुलाई को पेट्रोल 106 रुपे, 73 पैसे प्रती लीटर और डीजल 95 रुपे, 81 पैसे प्रती लीटर पर चल रहा था। 12 जुलाई से लेकर 3 सितंबर तक दोनों इंधनों की कीमते स्थिर रही और 4 सितंबर को एक बार फिर से पेट्रोल बढ़ कर 107 रुपे, 2 पैसे प्रती लीटर पर पहुच गया। लोगों का कहना है कि पेट्रोल की कीमत बढ़ने से बजट बिगड रहा है। महंगाई से पहले से ही जनता त्रस्त है, घर का खर्च चलाना मुश्किल हो रहा था, जरूरी खर्च में कटावती करनी पढ़ रही है। अब पेट्रोल की बढ़ती कीमत से मुश्किले और बढ़ती जा रही है। नीजी कमपनी में काम करने वाले विने चौधरी ने बताया कि सैलरी में बढ़ती नहीं हुई है, जबकि महंगाई कई गुना बढ़ गई है। सरकार को इसका भी ख्याल रखना चाहिए, यही हाल रहा तो लोगों को घर चलाना मुश्किल हो जाएगा। जानकारी के अनुसर जिस तरह से पेट्रोलियम पदार्दों की कीमत लगातार बढ़ रही है, उससे लग रहा है कि पेट्रोल डीजल की कीमत अभी और बढ़ेगी। लोगों का कहना है कि सरकार को महंगाई कंट्रोल करना चाहिए, ना कि अपना खजाना भरना चाहिए। जबाई के बाद न्यायदिश विने जोशी ने कहा कि फरजी आधार कार्ट किसने बनाया, इसका खुलासा होना चाहिए, साधी मूल मालिक और उसकी पत्नी के रूप में रजिस्ट्रार कार्याले में किसे खड़े किये गया, ये इसकी जानकारी केवल याची का करता से ही प जिस पर खरिदार का नाम दर्ज करने के लिए आवेदन किया गया, बदीजे द्वारा इसका खुलासा होते ही कैलाश ने इसकी छान भीन शुरू करती, जिसमें कैलाश नाम से किसी अन्या व्यक्ति को मालिक बता कर बाल शंकर मिश्रा को खेती बेचे जाने की जानकारी आश्चर्य जनक ये था कि किसी अन्या महिला को भी रजिस्ट्रार कारियाले में दिखा कर खेती बेचने की पत्नी की सहमती बताई गई थी, लेकनी है कि अन्या याचिका करता मदन भारती ने खेती की खरीदी बीकरी के दोरान रजिस्ट्रार कारियाले में खेती के मुल मा कोने की जानकरी दे कर भेट कर आई थी खरीदार से उसे चेक के माध्यम से दो लाग पचास अजार रुपए मिले थे बैंक से निकाल कर उसने तुरंथ ही बेचने वाले को दे दिये थे खरीदी के लेन देन में मिश्रा ने उसे जबरन पाच लाग रुपए दिये थे वह भी लौटा दिये थे सुनवाई के बाद अदालत का मानना था कि जब तक हिरासत में लेकर दोनों से सघन पूछताच नहीं होती है तब तक पूरी जान संभव नहीं है अतह अदालत ने राहत देने से इनकार कर दिया वक्त हो गया एक जब चोटी से ब्रेक का मिलता है एक ब्रेक के बाद लाव यू Dopi का बाई सब जानना चाहते हैं मेरा फेवरिट कालर मेरा फेवरिट डेस्टिनेशन मेरी फेवरिट डिश पर कोई ये नहीं पूछता कि फेवरिट डिश मैं बनाती कैसे हूँ अरे यार, जिसे टेस्टी खाना पसंद है, वो अच्छे तेस्ट तक पहांची जाता है सुरुची मसाले खाने में होरुची, तो घर लाइए सुरुची अपने सपनों के उड़ान भरने के इच्छा, तो हर किसी की होती है पर पंग भी तो मस्बूत होने चीए जो देता है, Flywheel Aviation Academy Flywheel Aviation Academy एक ऐसा इंस्टिटूट है जहां पर एरलाइन और एरपोर्ट होस्पिटालिटी और टूरिजम मनेजमेंट साथ ही यहां Campus Interview, Guidance by Industry Expert, Practical Training at Airport, Expert Faculty, Personal Grooming जैसे कई सारे बेनफिट्स आप पास सकने हैं Flywheel Aviation Academy, One Degree, Three Job Opportunities Flywheel Aviation Academy, Gives You a Degree or Diploma with a Job Flywheel Aviation Academy, 365 गानी नगर, LAD College Square, Beside करनाटिका बैंक नागपुर ब्रेक के बाद आपका स्वागत है उपराधानी के विकास के लिए करोडों की योजनाए चलाई जा रही है उडान पूलों से लेकर सिमेंट सडकों का जाल बिचाया जा रहा है लेकिन मेंटेनंस पर किसी का भी ध्यान नहीं है यही वज़ा है कि समुझे शहर में ट्राफिक से लेकर साफ सफाई तक अव्यवस्ता का आलम देखने को मिल रहा है हलाकि कुछ दिनों बाद टेकड़ी उडान पूल तूटने वाला है लेकिन उससे पहले ही हालत खराब हो गई है उडान पूल पर केवल गड़े ही नहीं बलकि कीचड भी जमा हो गया है इस कीचड में अब तक कई वाहन चालक फिसल कर गिर चुके है टेकड़ी उडान पूल से पहले मानस चौक पर भी जानलेवा गड़े हो गए है आडे तिर्चे ट्राफिक से बचते बचाते जैसे तैसे उडान पूल पर पहुच भी जाये तो समस्या कम नहीं होती पूल के बीचों बीच गड़े हो गए है वही पेडों की शाकाय जुग गई है किनारे हिस्से में मिट्टी और काई जमा हो गई है वही कुछ जगह पर पानी भी जमा हो गया है इसका मतलब साफ है कि पूल से पानी की निकासी के लिए लगाए गए पाइप जाम हो गए हो पिछले महीने भर से पानी और कीचर जमा होने से अब तक कई वाहन चालक स्लिप होकर गिर चुके है इतना ही नहीं रात के वक्त तो अक्सर दुरगटना होती है पूल से नीचे उतरते ही गड़ों की भरमार हो गई है यह गड़े डामर रोड पर लगाए गए सिमेंट और गिट्टी मिश्रन की वज़से हुए है मेट्रों का काम चल रहा है इस वज़से सड़क संकरी हो गई है सुबह और शाम के वक्त इस मार्क से गुजरना बेहत मुश्किल हो जाता है चार पहिया और बस आजाए तो फिर दो पहिया और आटो चालकों की लंबी कतार लग जाती है श्री मोहिनी कॉम्पलेक्स से लेकर समविधान चौक पेट्रोल पम तक यही हालत रहती है यहां तक गड़े दिखाई देते हैं गड़ों की वज़े से दो पहिया वाहन हिचकोले खाते हुए आगे बढ़ते है सावनेर गोंड खैरी के निर्माना धहिन हाईवे का कारिय भले ही कोरोना काल में ठप पड़ा था लेकिन अब उतनी ही गती से इस हाईवे का निर्मान किया जा रहा है सावनेर कलमेश्वर तहसील के साथ अन्य गाओ को जोड़कर बहतर सुविधाओ से लेस यह मार्ग उतना ही प्रभावी और उप्योगी होगा दिल्ली मुंबई के साथ अमरावती जबलपूर को जोड़ने में इस हाईवे की विशेश भूमिका रहेगी लेकिन ऐसा करते वक्त इस हाईवे के बाजू से सर्विस रोड नहीं छोड़ने और उसका निर्मान नहीं करने से स्थानिय लोगों, किसानों और वाहन चालकों को काफी परिशानी हो रही है सावनेर कलमेश्वर तहसिल से जुड़े इस महामार्ग में प्राचीन धार्मिक धरोहरों में अदासा श्री गनेश, धापेवाड़ा विठ्थल मंदिर तथा अन्य ओद्योगी इकाईया भी जुड़ी है जिसमें सावनेर वेकोली मुख्य तोर पर जुड़ी है जहां से 24 घंटे कोईले के ट्रकों का आवागमन तथा दिन रात के ड्यूटी करने वाले हजारों कामगारों का कारियस्थल खान क्रमांक एक, आदासा, वागोडा खान दो और तीन है वेकोली कॉलनी भी इसी मार्ग से जुड़ी है जहां हजारों की तादाद में कॉर्टरों में लोग रहते हैं खान क्रमांक दो और तीन के हाईवे के चुराहे पर खदान की और जाने के लिए डिवाइडर से रास्ता काफी दूर होने से कामगारों को लंबी दूरी तै कर वापस खान क्रमांक दो वह तीन के चुराहे पर आकर खदान की और जाना पड़ता है जिससे काफी परिशानी होती है वही रात में लगातार हाईवे से वाहनों की आवाजाही और तेज लाइट से सड़क पार करने में काफी दिक्कते आ रही है यह मार्ग अब दुरगटना स्थल बनता जा रहा है हाईवे प्रशासन द्वारा इसे गंभिरता से लेते हुए सर्विस रोड बनाने पर विचार करने की आवश्यक्ता है हाईवे पर आसपास के गाव या बड़े ओध्योगिक शेत्रों को देखते हुए जनहीत में सर्विस रोड बनाया जाता है और नियम भी है लेकिन सावनेर के अंबिका ढाबे से निल गाव तक दोनों और से बड़े गड़ों के साथ कीचड और दलदल रहता है हाईवे अथारिटी द्वारा सर्विस रोड बनाने का अभी तक कोई नियोजन नहीं होने से इस मार्ग से आने जाने वाले हजारों करमचारियों के सामने बड़ी विकराल समस्या निर्मान हो गई है वही इस क्षेत्र के किसान तथा पशुपालक और चरवाहे हाईवे से बड़ी मुश्किल से सड़क पार कर अपने कार्यस्थल तक पहुचते हैं यह समस्या दिनो दिन गंबीर होती जा रही है हाईवे प्रशासन द्वारा शिग्र अंबिका ढाबा चौक से निलगाव चौराहे तक सर्विस रोड बनाने की मांग वेकोली कामगार और क्षेत्र के किसानों द्वारा की जा रही है केली बाद चौडाई करन को लेकर सर्वुच्छ न्यायालाय तक चली लड़ाई के बाद अब मनपा द्वारा चौडाई करन में बाधा बनी संपत्तियों को बलही उखाड फेका जा रहा हो लेकिन किरायदार दुकांदारों ने फिर एक बार हाई कोड का दर्वाजा खट-कटाया है याजिका पर लगातार सुनवाई की जा रही है इसी बीजब हाई कोड कार्यालाई की और से कुछ आपत्ति उठाई गई जिसके बाद नियादिश सुनिल शुक्रे और नियादिश अनिल के लौर ने अगली सुनवाई तक आपत्तियों का निवारन नहीं किये जाने पर याजिका खारिज करने का अल्टिमेटम दे दिया महानगर पालिका की और से पैरवी कर रहे अधिवक्ता जैमिनी कासट का मानना था कि लगभग 30 के करीब दुकानदारों ने याजिकाय दायर की है जिन पर अदालत ने जबरन खाली कराने पर रोक लगा रखी है मामले का शीगर निप्टारा नहीं होने के कारण चोड़ाई करन की प्रक्रिया पर असर पड़ रहा है अधालत का मानना था कि याजिका में तकनी की मुद्दे है इसे लेकर होने वाले फैसले का असर पूरे राज्य पर पड़ेगा अतहत तकनी की मुद्दे पर पूरी सु में भी आवश्यक है कई किरायदार दुकानदार याचिका करताओं का मानना है कि भले ही विकास एजनसी द्वारा संपत्ति धारकों से संपत्तिया अधिग्रहित कर ली हो लेकिन टैनेंसी एक्ट के अनुसार किरायदार होने के कारण उनका अधिकार अबादित है उन्हें किस इसी तरह का मुआउजा नहीं मिला है यहां तक कि उनके व्यापार को लेकर कोई निरने एजनसी द्वारा नहीं किया गया जिससे इस संदर्व में सर्वप्रतम निरने होना चाहिए सुनवाई के दौरान मनपा की और से पैरवी कर रहे अधिवक्ता कासट ने कहा कि महानग पालिका ने MRTP Act की धारा 126 के अनुसार भूमी या संपत्ती अधिग्रहन के नियमों का पूरा पालन किया है कानुन अधिग्रहन कर संपत्ती धारकों से खरीदी बीकरी का व्यवार किया गया तकनीकी मुद्दा होने के कारण हाई कोड की और से लगातार अंतिम सुनवाई क की जा रही है किन्तु इसी बीच अब कार्यालै की आपत्ती आने से गुरुवार को अधालत ने उक्त आधेश जारी कर दिये कोईले की कीमतों में पिछले तीन माह में तीन हजार रुपे प्रती टन की तेजी धर्ज की गई है कोईले की कीमतों में आई तेजी से छोटे छोटे सैकडो उद्योग के समक्ष अस्तित्व का संकट खड़ा हो गया है और कई उद्योग बंदी के कागार पर पहुचने लगे हैं स्टील रोलिंग मील वालों ने उत्पादन कम करना शुरू कर दिया है क्योंकि उन्हें उन्ची कीमतों पर माल बेचने में काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है जानकारों ने बताया कि विदेश से आने वाले कोईले की कीमतों में जबरदस्त उचाल दर्ज किया गया जिसके बाद उद्योग घरेलू कोईले की तरफ मुडने लगे लेकिन उन्हें यहाँ पर भी कोईला मिलने में दिक्कत आने लगी परिणाम स्वरूप इउक्षन में कोईले की कीमतों में जोरदार इजाफा होने लगा अब तक कोईला मिलना भी मुश्किल हो गया है विदर्ब इंडस्ट्री असोसियेशन के पंकज बक्षी ने बताया कि तीन माह पूर्व तक आयातित कोईला गुजराद बंदरगा में आठ हजार से नौ हजार प्रती टन पर मिल रहा था लेकिन अभी इसकी कीमत बारा हजार रुपए प्रती टन तक पहुँच गई है इसका परिणाम यह हुआ है कि वेकोली के इउक्षन में कोईले की कीमत 5,000 से बढ़ कर 8,000 रुपए प्रती टन के स्तर पर पहुँच गई छोटे-छोटे उद्योगों को बड़ी हुई कीमतों पर कोईला लेना मुश्किल हो रहा है जिसका सीधा असर फैक्टरी के संचालन पर पढ़ने लगा है बक्षी ने बताया कि वेकोली 3 माह पूर्वतक प्रती माह लगभग 5,000,000 टन कोईले का आउक्षन करता था जो उद्योगों की जरूरते थी लेकिन पिछले 3 माह में इउक्षन के जरिये कोटे को घटा कर लगभग 3,500,000 टन कर दिया गया है इसलिए उद्योगों के बीच कोईले को लेकर मारा मारी हो गई है और कीमते बढ़नी शुरू हो गई है जानकारों का कहना है कि इउक्षन में कोईलों की उपलब्दता बढ़ाई जाती है तो कीमतों में अंतर देखने को मिल सकता है लेकिन निती ठीक नहीं होने के कारण समस्या बढ़ती ही जा रही है जिले में सितंबर माहा की शुरुआज से जारी लगातार बारिश ने किसानों की फसल को पूरी तरद हो डाला कहा इस वर्ष किसानों को अच्छी उत्पादन की आशा थी और अब कैसी परिस्ति किसानों पर आ गई है जिले के हर तहसील में बारिश ने कहर बरपा दिया चारोर पानी ही पानी नजर आ रहा है नदी नाले ओवर्फलो होने के साथ ही अनेक डैमों के जलस्तर बढ़ जाने से दरवाजे खोलने से किसानों के खेत जलमगन हो गए आज भी कई किसानों के खेतों में बारिश का पानी जमा हुआ नजर आ रहा है उत्पादन तो इस वर्ष घटेगा ही लेकिन ऐसे में अब किसानों को उत्पादन की नहीं तो सरकार से केवल मुआजे की ही उम्मीद है कृशी विभाग से प्राप्त जानकारी के अनुसार अभी सर्वे का कारिय जारी है और अक्टूबर के प्रतम सप्ताह तक जिले की सभी तहसिलों से रिपोर्ट प्राप्त होने पर ही जिले में नुकसान का सही अनुमान लगाया जा सकता है जिले में अभी तक अंदाजन करीब 84,249 हेक्टर फसलों को नुकसान पहुचा है ऐसा केवल अनुमान है आगे चल कर यहां आकड़ा बढ़ भी सकता है खरीब सीजन 2021 की फसल बुआई किसानों ने सहुकारों और बैंकों से करज लेकर की थी सोयाबिन की फसल अब कटाई पर आ गई थी किसानों ने दिवाली की भी तयारी शुरू कर दी थी किसानों को पुरी उम्मीद थी कि सोयाबिन की फसल उनके सारे करज चुकता कर देगी और उनकी दिवाली भी अच्छी होने की उम्मीद किसानों को थी परन्तु नियती को शायद कुछ और ही मनजूर था फसल कटाई से ठीक पहले लगातार और जोरदार बारिश होने से किसानों ने न केवल सोयाबिन बल्कि तूर, कपास, सबजी और अन्य फसले भीग बह गए अब किसानों को अपनी बची फसलों से कम लेकिन सरकार से मदद की उम्मीद बढ़ गई है बरबाद फसल अब किसानों को मुआवजे के अलावा कुछ नहीं दे सकती इसलिए जल्द से जल्द सरकार और कुशी विभाग सर्वे का काम पूरा कर रिपोर्ट भेज कर किसानों को मुआवजा देने की पीडित किसानों की मांग है तो WKB News के सुबह के प्राइम टाइम में आप तक के लिए इतना ही आप से फिर मुलाकात होगी तब तक देखते रहें WKB News नमस्कार